तो Diabetes की बात करें तो diabetes mellitus is a disease that causes sugar to build up in our blood. अगर हम बात करें Diabetes की, इन हिंदी जिसको मधुमेह या शुगर के नाम से जाना जाता है, तो ये क्या है कि Diabetes एक कारण होता है जिसमें हमारे ब्लड में ब्लड में शुगर लेवल यानी कि जो शुगर की ग्लूकोज की मात्रा है वो इंक्रीज हो जाती है, तो उसे हम Diabetes कहते हैं। Our body uses hormone called insulin to control the level of sugar in our blood. जो कि जो ये शुगर का लेवल होता है हमारी बॉडी में वो किसके थ्रू कंट्रोल्ड होता है? इंसुलिन नामक हार्मोन से हमारी बॉडी में ये कंट्रोल किया जाता है इसके लेवल को। तो when the body fails to produce sufficient amount of insulin or when insulin does not work properly, diabetes occurs. तो स्टूडेंट्स, जैसा कि जब हमारी बॉडी में इंसुलिन की कमी हो जाती है या हमारी बॉडी इंसुलिन के प्रोडक्शन को करने में किसी भी कारणवश अक्षम हो जाती है या प्रॉपर इंसुलिन का सिक्रेशन नहीं होता इंसुलिन हार्मोन्स का हमारी बॉडी में, तो उस सब का जो रिजल्ट होता है वो Diabetes, यानी कि उसके कारण हमको Diabetes जैसे लाइफ स्टाइल नामक डिसीज को फेस करना होता है। Then next one इसमें क्या है कि this disease is also known as blood sugar. इसको हम ब्लड शुगर के नाम से भी जानते हैं, कैरेक्टराइज्ड बाय हाइपरग्लेसेमिया। अब देखिएगा स्टूडेंट्स, यहाँ मैं इसको बहुत अच्छे से आप लोगों के लिए एक्सप्लेन कर रहा हूँ। Hyperglycaemia, hyperglycaemia high blood sugar level, यानी कि जब आपके ब्लड में यानी कि रक्त में शुगर का लेवल बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है तो उसको बोलते हैं हाइपरग्लेसेमिया। आप लोगों ने स्पेशली डॉक्टर्स की जो रिपोर्ट आती, जो टेस्ट आते हैं ब्लड के, उसमें देखा होगा कि ये हाइपरग्लेसेमिया नाम से इंक्लूड होता है, ना कि हाई ब्लड शुगर लेवल के नाम से। तो then next one इसको बोलते हैं ग्लूकोसूरिया। ग्लूकोसूरिया से मतलब है glucosuria glucose in the urine, यानी कि जब आप जैसे कि जो लोग कहते हैं ना कि एक आइडेंटिफिकेशन होता है किसी की Diabetes है या नहीं, जब वो टॉयलेट करता है, यूरिन करता है करता है तो उसमें चीटे या चीटियाँ लगने लगती हैं, यानी कि यूरिन के थ्रू, टॉयलेट के थ्रू आपका शुगर लेवल इतना बढ़ जाता है कि वो यूरिन के थ्रू बाहर निकलने लगता है, तो उसको बोलते हैं ग्लूकोसूरिया, यानी कि ग्लूकोज इन the urine. जब आपके यूरिन में ग्लूकोज पाया जाने लगे, यूरिन के थ्रू ग्लूकोज निकलने लगे। Then नेक्स्ट वन है इसमें पॉलीडिप्सिया। पॉलीडिप्सिया एक्सेसिव थर्स्ट, यानी कि जब ये एक सिम्टम्स है वंस अगेन आपका जो Diabetes से रिलेटेड की पॉलीडिप्सिया में क्या होता है कि आपको एक्सेसिव थर्स्ट, बहुत जल्दी थक जाते हैं, आपको थकावट, हमेशा थकावट सी लगी रहती है, पैरों में कपकपी सी होती है, दर्द सा होता है, जलन सा होता है, तो ये पॉलीडिप्सिया कहलाता है जो कि Diabetes से ही रिलेटेड है। Then next one है पॉलीफेगिया। पॉलीफेगिया एक्सेसिव एपेटाइट, यानी कि बहुत ज़्यादा भूख लगना, हमेशा जब देखिए तब आपको भूख लगती रहती है, यानी कि जब आपके करें कि यूरिन के थ्रू या किसी भी तरीके से आपकी बॉडी से जो एनर्जी लेवल निकल रहा है तो क्या होगा कि आपको टायर्डनेस सी फील होगी, और टायर्डनेस फील होने की वजह से आपको एनर्जी के लिए हमेशा आप बहुत ही ज़्यादा भूखा, Hunger फील करते हैं, तो उसको बोलते हैं पॉलीफेगिया। Then symptoms की बात कर ले, इसके लक्षण की, कि कैसे जानेंगे कि हम Diabetes है, इससे रिलेटेड जो लक्षण है स्टूडेंट्स वो फर्स्ट वन है टायर्डनेस। अब देख सकते हैं कि बहुत जल्दी जो Diabetes के पेशेंट हैं उनको क्या होगा, बहुत ही टायर्ड फील करते हैं, यानी कि वो अपने आप को बहुत ही थका हुआ महसूस, बड़ी जल्दी उनको fatigue फील होता है। Then blurred vision, blurred vision की बात करें तो स्टूडेंट्स क्या होता है, उनकी आंखों के सामने धुंधला सा दिखाई देता है। जिनको Diabetes नामक रोग हो जाता है उनको आंखों के सामने धुंधलापन सा दिखाई देता है, जो विजन है प्रॉपर वो क्लियर किसी चीज़ को देखने में उनको प्रॉब्लम फेस करते हैं। Then poor immunity, अब जो उनकी पाचन तंत्र है, जो मेटाबॉलिक रेट है कि कुछ भी खाते हैं वो आसानी से डाइजेस्ट नहीं होती, उनको डाइजेशन की भी प्रॉब्लम आती है। साथ ही साथ एक्सेसिव वेट, जो उनका वेट है वो बहुत तेज़ी के साथ बढ़ता है, और वेट लॉस एटसेट्रा, यानी कि उनका वेट तेज़ी से बढ़ता भी है और तेज़ी से घटता भी है। दो में से एक चीज़ें होंगी उनके साथ जो Diabetes के पेशेंट होंगे, या तो उनका वेट जो है बहुत तेज़ी से गेन करेगा या बहुत तेज़ी से रिड्यूज होगा। तो इस तरीके के अगर किसी में सिम्टम्स पाए जा रहे हैं तो उसको ये समझ लीजिए कि उसके अंदर Diabetes के सिम्टम्स पाए जा रहे हैं, वो Diabetes से ग्रसित है। Then students types of diabetes के बारे में बात करें तो तीन तरीके की होती हैं। There are three main types of diabetes. First one type है जो इंसुलिन डिपेंडेंट है, यानी कि इंसुलिन से related. The pancreas gland does not produce insulin.
इसमें क्या होता है कि जो पेनक्रियाज, जैसा कि हम जानते हैं कि जो इंसुलिन नामक हार्मोन्स है वो हमारे पेनक्रियाज अग्नाशय के थ्रू उनका सिक्रेशन होता है। तो जब आपका पेनक्रियाज ग्लैंड जो है वो इंसुलिन का प्रॉपर सिक्रेशन नहीं करती, प्रोड्यूस नहीं करती इंसुलिन को, तो वो क्या होता है कि इंसुलिन डिपेंडेंट यानी कि फर्स्ट टाइप की उसको Diabetes बोला जाता है। Then type two में क्या होता है, इंसुलिन इंडिपेंडेंट। तो इसमें क्या होता है student, normally appears after the age of forty in which cells fail to respond to insulin properly. अब क्या होता है कि ये देखेंगे जो टाइप टू की Diabetes है ये इंसुलिन इंडिपेंडेंट होती है, यानी कि इंसुलिन पे का रीजन नहीं होता। सिर्फ इसमें क्या होता है कि ये जो फोर्टी एबव एज जी उनकी हो जाती है उनमें ये मैक्सिमम पाया जाता है, जिसमें क्या होता है कि जो इंसुलिन का सिक्रेशन होने के बाद भी वो प्रॉपर रिस्पॉन्स नहीं कर पाता, प्रॉपर उसका फंक्शन यूटिलाइजेशन नहीं हो पाता है इंसुलिन हार्मोन्स का वुमेन बॉडी में। तो ये मोस्टली देखा जाता है फोर्टी प्लस एज के जो लोग हैं उनमें, जिसके पीछे रीजन होता है कि जो कोशिकाएं हैं, जो सेल्स हैं बॉडी की, उसके वो प्रॉपर फंक्शन या मूवमेंट नहीं कर रहे। Then type third की बात करें तो ये है गेस्टी गेस्टेटिनियल Diabetes है ना। तो इसमें क्या होता है, it occurs when a pregnant woman without a history of diabetes suddenly develop a high blood sugar level. यानी कि इसमें क्या होता है कि गेस्टेशनल में आप देखते हैं कि कोई अगर प्रेग्नेंट लेडी है वो एकाएक जो उसके मतलब कोई ऐसा इतिहास नहीं है कि, कि पिछले उसके फैमिली मेम्बर्स या कुछ भी उसके में Diabetes होते थे उन लोगों को नहीं भी है, लेकिन एकाएक सडनली अचानक उसका जो ब्लड का लेवल है, हाई ब्लड शुगर है, उसके ब्लड में शुगर लेवल बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर जाता है, तो इसको टाइप थर्ड नामक Diabetes बोलते हैं। Then students अब बात कर लें इससे रिलेटेड प्रिवेंटिव मेजर्स, जो आसनाज हैं Diabetes के लिए जो बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है, तो उनमें फर्स्ट वन आसन जो है आपका वो है भुजंग आसना। तो bhujangasana bhujangasana is also known as cobra pose. तो स्टूडेंट्स यहाँ पे थोड़ा सा आपको ध्यान देने की ज़रूरत है, मैंने ऑलरेडी यहाँ पे हाईलाइट कर रखा है, आप देखेंगे तो ना। तो आप लोग इसको थोड़ा सा ये ध्यान रखिएगा कि जो आपको हाईलाइट किए गए हैं जो वर्ड, जैसे कोबरा पोज, ये एम सी क्यू बेस्ड आपका क्वेश्चन हो गया है, तो इसमें आपको थोड़ा सा ध्यान देना है कि इसका जो अनदर नेम है, आपसे पूछा जाता है another name of cobra bhujangasana या another name of cobra pose या another name of snake pose, तो इसको वेरियस नामों से जाना जाता है। तो आपको इन चीज़ों को क्या करना है, जिनको ऑलरेडी मैंने हाईलाइट कर रखा है, आपको क्या ध्यान देना होगा कि कोबरा पोज भी आपको लर्न होना चाहिए। एम सी क्यू में इस तरीके से इसके अनदर नेम से भी पूछा जा सकता है। It is back bending pose, ये क्या होता है, एक तरीके का बैक बेंडिंग पोज है। It should be done early morning and empty stomach. अगर हम इसको अर्ली मॉर्निंग सुबह उठने के बाद है ना परफॉर्म करते हैं और खाली पेट परफॉर्म करते हैं तो ये बहुत ही इफेक्टिव इसका रिस्पॉन्स या रिजल्ट मिलता है हमारी हेल्थ पे। प्रोसीजर की बात करें तो स्टूडेंट्स उसमें क्या करना है, प्रोसीजर में आपको पेट के बल लेट जाना है और बोथ टो को ज्वाइन करना है, then both hand को आपको near to the chest side of the body रखना है, then धीरे धीरे अपर बॉडी को आपको बैकवर्ड बेंड करना है, जितना मैक्सिमम पॉसिबल हो सकता है आपको अपर बॉडी को बेंड करना होता है। तो आपकी बॉडी की जो पोजीशन है वो जस्ट लाइक ए स्नेक की तरीके बन जाती है, इसलिए इसको कोबरा पोज भी कहते हैं। या bhujangasan बात करें तो ये भी एक भुजंग इन संस्कृत वर्ड जिसको स्नेक के नाम से ही जाना जाता है। Then benefits की बात करें इसके तो benefits strength arm and leg, improve function of liver, kidney, pancreas, gall bladder, it occurs acidity, indigestion and constipation, control weight and diabetes. इसके रेगुलर प्रैक्टिस से, रेगुलर अभ्यास करके आप bhujangasan से Diabetes से तो बचते ही बचते हैं, लेकिन साथ ही साथ ये आपकी हाथों की ताकत को, लेग, हाथ और लेग की ताकत को, साथ ही साथ जो आपके लीड लीवर, किडनी और पेनक्रियाज हैं, गाल ब्लेडर हैं, इन सब के फंक्शन को इम्प्रूव करते हैं और एसिडिटी यानी कब्ज, गैस जैसी डिसीज से है ना, बीमारी से आपको प्रोटेक्ट करते हैं। साथ ही साथ आपके वेट को कंट्रोल करते हैं अगर आप रेगुलर bhujangasan की प्रैक्टिस कर रहे हैं तो। Then Contra indication की बात करें कि bhujangasan को हमें कब नहीं परफॉर्म करना चाहिए, तो those with back, neck, hernia, pregnant women should avoid this pose, यानी कि जिनको बैक पेन की कह लीजिए कि बैक से रिलेटेड, बैक पेन में तो ये बहुत यूजफुल है, लेकिन अगर जिनको बैक से रिलेटेड कोई समस्या है, है ना, इंजरीज है, स्लिप डिस्क की प्रॉब्लम है, उनको इस आसन को अवॉइड करना है। जो नेक में अगर कोई इंजरीज है, चोट है, पेन है, तो उनको अवॉइड करना है। हर्निया के पेशेंट है तो उनको अवॉइड करना है। प्रेग्नेंट वुमेन है अगर तो वो भी इस आसन का बिल्कुल अभ्यास ना करें। Then next one आसन जो है स्टूडेंट्स वो है आपका पश्चिम उत्तान आसन। पश्चिम उत्तान आसन की बात कर लें तो it is also known as seated forward bend pose for stretching the spine. ये क्या होता है कि एक तरीके का आ, आप लॉन्ग सिटिंग पोजीशन में बैठ के अपनी अपर बॉडी को फॉरवर्ड बेंड करते हो, ओवरऑल जो आपकी स्पाइन को स्ट्रेच करता है, तो इसको बोलते हैं, अनदर नेम आपको फॉरवर्ड बेंड पोज के नाम से भी जाना जाता है। इन सिटिंग पोजीशन में जो आपकी स्पाइन को स्ट्रेच करता है। तो प्रोसीजर ऑलरेडी यही प्रोसीजर में भी है आपके, इसलिए मैंने हर जगह प्रोसीजर को स्किप किया है स्टूडेंट, बहुत शॉर्ट फॉर्म में इसको एक्सप्लेन करने के लिए। तो आपको लॉन्ग सिटिंग पोजीशन में बैठ जाना है, then both hand को side of the body raise करते हुए अबव the head ले जाके बोथ हैंड को फॉरवर्ड लाना है। फॉरवर्ड लाके आपको बोथ हैंड से अपने टो को होल्ड करना है, नी should be straight रहेगी उस टाइम, और ट्राई करना है कि आपका फोरहेड आपके नी से टच हो जाए लॉन्ग सिटिंग पोजीशन में ही। तो इसको आपको ये इस प्रोसीजर को फॉलो करके परफॉर्म करना होता है। Then benefits की बात करें, stimulate the functioning of abdominal organs, improve blood circulation, removes constipation and belly fat, beneficial for diabetic people. ये क्या करता है कि आपके जो एब्डोमिनल ऑर्गन्स हैं, यानी कि एब्डोमिनल मसल्स हैं, इंटेस्टाइन है, उनके फंक्शन को स्टिमुलेट करता है, इंप्रूव करता है, इंप्रूव आपके बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन, रक्त संचार को बढ़ाता है। साथ ही साथ जो कब्ज, कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है उसे रिड्यूस करता है, और बेली फैट को भी ये रिड्यूस करने में बहुत यूजफुल आसन है पश्चिमोत्तान आसन। साथ ही साथ जो डायबिटिक पेशेंट हैं उनके लिए एक तरीके ये रामबाण का काम करता है। तो स्टूडेंट्स, अगर आप पश्चिमोत्तान आसन की रेगुलर प्रैक्टिस कर रहे हो तो इससे आपको डायबिटीज होने के चांसेस नहीं है। इन केस अगर आपको किसी को डायबिटीज़ है तो उसकी डायबिटीज यानी कि sugar level day by day बहुत तेज़ी के साथ रिड्यूज हो जाएगा। लेकिन जो मिनिमम आपको कम से कम थ्री टू फाइव रिपीटेशंस करने होते हैं हर आसन के, ये भी ध्यान रखिएगा। Then Contra indication की बात करें, प्रेग्नेंट वुमेन जो आ, प्रेग्नेंट लेडी है इसको बिल्कुल ना करें, है ना। एब्डोमिनल सर्जरी, अगर किसी को एब्डोमिनल सर्जरी हुई, ऑपरेट हुआ उसका किसी भी तरीके से, तो उसको इस आसन को बिल्कुल अवॉइड करना है। Then next one इसमें है डिस्क प्रॉब्लम, अगर किसी को स्लिप डिस्क जैसे प्रॉब्लम है तो उसे भी इस आसन को बिल्कुल अवॉइड करना है। Then इसके बाद should avoid this pose, है ना, तो उसको टोटली इस पोज को अवॉइड करना है, इसका अभ्यास बिल्कुल नहीं करना है। Then next one जो Diabetes के लिए हेल्पफुल आसन है, सबसे यूजफुल स्टूडेंट्स, वो है पवन मुक्तासना। पवन मुक्तासना की बात करें तो is also known as wind liberating pose. ध्यान रखिएगा, इसको अनदर नेम क्या है इसका, विंड लिबरेटिंग पोज, है ना। तो नाम से ही क्लियर है पवन मुक्तासन। इसमें क्या होता है कि हमको पीठ के बल, प्रोसीजर की बात करें तो हमको पीठ के बल लेट जाना है, है ना। बैक हमारी मैट पे होगी, शवासन में सबसे पहले लेटना होगा। Then both leg को नी से बेंड करना है। Then both hand से आपको क्या करना है, नी पे अल्टरनेट क्रॉस करते हुए हैंड्स को ज्वाइन करना है। Then try करना है कि आपकी चिन और अपर बॉडी लोअर बॉडी को दोनों को उठाते हुए आपकी चिन जो है वो नी को क्रॉस करे या नी को टच करे बोथ लेग की, और उस पोजीशन को आ, जितनी देर पॉसिबल हो सकता है आपको होल्ड करके रखना होता है। Then इसमें बात करें बेनिफिट्स की, give massage to abdominal organs. ये क्या करता है, हमारी जो एब्डोमिनल ऑर्गन्स हैं, जो इंटेस्टाइन है, एब्डोमिनल मसल्स हैं, उनको क्या करता है ये एक तरीके से मसाज देता है, उनकी मालिश करता है। Then release gas, और साथ ही साथ जो जो एसिडिटी, कब्ज की जो प्रॉब्लम्स हो रही पेट में, उसको क्या करता है, रिलीज करने में असिस्ट करता है। Then burn fats, boost blood circulation, और अपने बॉडी से, हमारी बॉडी से ये फैट को बर्न आउट करने में और ब्लड सर्कुलेशन जो रक्त संचार है उसको बढ़ाने में असिस्ट करता है, हेल्प करता है पवन मुक्तासन, अगर हम इसका रेगुलर अभ्यास करते हैं तो। कंट्रा इंडिकेशन की बात करें, those have hernia, जिनको हार्निया की प्रॉब्लम है वो इसको प्रैक्टिस नहीं करेंगे। Piles and back problem, neck problem, तो जी इन लोगों को अगर पाइल्स, बवासीर या बैक की समस्या है या नेक से रिलेटेड कोई इंजरीज है, प्रॉब्लम है, वो इसको अवॉइड करेंगे। High blood pressure, heart problem and pregnant women should avoid this asana. तो जो भी ऐसे लोग भी जिनको हाई ब्लड प्रेशर यानी कि जिनका ब्लड प्रेशर हाई है, हार्ट की प्रॉब्लम है, then pregnant women है, तो इन सारे आसनाज की प्रैक्टिस बिल्कुल भी नहीं करेंगे। Then next one आसन की बात करें स्टूडेंट जो Diabetes के लिए मोस्ट यूजफुल है वो है अर्ध मत्स्येंद्र आसना। अर्ध मत्स्येंद्र आसना की बात करें स्टूडेंट तो ये क्या है, ऑलरेडी हम लोगों ने इसको ओबेसिटी में डिस्कस किया था ना, अर्धमत्स्येंद्र आसना को पार्ट फर्स्ट में। तो यहाँ पे मैं अर्धमत्स्येंद्र आसना को फिर से मैं एक्सप्लेन नहीं करने जा रहा, then skip करते हैं हम। यहाँ पे बात करते हैं अब Asthama की, जो सेकेंड वन आपकी लाइफ स्टाइल Diabetes है उसके बारे में। तो Asthama Asthama की बात कर लें तो asthma is a respiratory disease in which the airways become blocked और नैरोड। ये क्या होता है कि जो Asthama क्या है, हमारे रिस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड, श्वसन तंत्र से रिलेटेड एक डिसीज होती है, जिसमें क्या होता है कि जो हमारी एयरवेज है ना, जो हमारी कह लीजिए सांस नली है, वो ब्लॉक हो जाती है अथवा पतली हो जाती है, जिसके जो रिजल्ट होता है कि हम ब्रीथ या सांस लेने में डिफ़िकल्टी फील करते हैं, यानी कि प्रॉपर इनहेल नहीं कर पाते या एक्सहेल नहीं कर पाते। Then symptoms include extra mucus, यानी कि बहुत ज़्यादा आप डिफिकल्टी, एक स्टिफनेस से टाइटनेस फील होती है आपको किसी भी चीज़ ले, लेने का। Then excessive coughing, बहुत ज़्यादा कफ की प्रॉब्लम्स होती है। एंड शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, छोटी छोटी सांसें लेते हैं आप, पूरी सांसें नहीं ले पाते क्योंकि आपकी जो एयरवेज है वो ब्लॉक हो जाती है। तो इस वजह से जो Asthama के पेशेंट हैं उनकी सांसें जो होती है, जो ब्रीथ होती है वो बहुत छोटी होती है और बहुत ज़्यादा सांसें वो वन मिनट में, जैसे नॉर्मल हम बात करें सिक्सटीन टू एटीन टाइम्स हम नॉर्मल एक आम इंसान ब्रीथ लेता है, लेकिन Asthama पेशेंट को देखेंगे तो ये जो ब्रीथिंग, नंबर ऑफ ब्रीथिंग है वो वन मिनट में बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है। क्यों? क्योंकि वो बहुत छोटी छोटी सांसें उनकी स्टार्ट हो जाती लेना। तो then asthma tends to occur in norming sorry morning and night, है ना, कि स्पेशली अगर आप देखें बहुत ज़्यादा जो इसका इफेक्ट दिखता है आपको मॉर्निंग, सुबह के समय और रात में, स्पेशली ड्यूरिंग कोल्डर आवर्स, यानी कि जब इन्वायरमेंट थोड़ा सा ठंडा होता है है ना, या ठंडे प्लेस पे इनको क्या होता है कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी होती है। It is an incurable disease, है ना, ये एक तरीके की इनक्यूरेबल डिसीज है जो आपका Asthama है वो क्या है, इनक्यूरेबल डिसीज है, जिसको बहुत ज़्यादा केयर नहीं किया जाता, बट वन can control, लेकिन हम इसको नियंत्रित कर सकते हैं, Asthama को नियंत्रित किया जा सकता है। तो कॉजेज की बात कर लें, कारण क्या है, इंक्लूड जेनेटिक्स, ये जन्मजात हो सकता है, या आप कह सकते हैं कि अब सेकंड वन जो रीजन है इसमें वो क्या है कि आपका जेनेटिक फैक्टर्स के बाद एलर्जिक, किसी चीज़ की आपको एलर्जी हो सकती है डस्ट या धूल से, उसकी वजह से भी हो सकता है, और नॉन एलर्जिक और बिना किसी एलर्जी के कारण भी हो सकता है। रिस्पिरेटरी इन्फेक्शन, अगर आपके श्वसन तंत्र में किसी तरीके का इन्फेक्शन हो जाता है वो भी एक रीजन होता है इसके पीछे। Then अब बात करें इसमें हम है ना कि फर्स्ट वन जो Asthama पेशेंट के लिए यूजफुल आसनाज है, जिनको हम सजेस्ट कर सकते हैं Asthama पेशेंट को कि आप इनकी प्रैक्टिस करके अपने प्रॉब्लम्स को, Asthama की प्रॉब्लम्स को रिड्यूस कर सकते हो या Asthama को कंट्रोल कर सकते हो, तो उनके लिए फर्स्ट वन आसन है sukhasana. Sukhasana it is also known as decent pose, इसको अनदर नेम डिसेंट पोज के नाम से भी जाना जाता है, और इजी पोज और प्लीजेंट पोज, यानी कि इसके बहुत विभिन्न नाम दिए गए हैं। डिसेंट पोज भी बोल सकते हो आप, इजी पोज या pleasant pose. It is simple sitting pose in cross leg position. ये क्या है कि एक तरीके का सिंपल सिटिंग पोज है, जैसे हम नॉर्मल गांव की भाषा में बोलते हैं कि आप अल्ती पल्थी मार के बैठ जाओ, तो ये भी वो जस्ट लाइक उसी पोजीशन को हम क्या बोलते हैं कि लिटरेट पर्सन के उसमें कि सुखासना। तो सुखासना आपका, आप प्रोसीजर की बात करें तो इसमें क्या करना है कि आपको एक मेडिटेटिव पोज को धारण करना होता है, यानी कि अल्ती पल्थी मार के एक बोथ लेग को एक दूसरे के सामने क्रॉस करके एक लेग की हील को, यानी कि राइट लेग की हील को अंडर the left thigh रखना होता है, then left leg की हील को in front of the right leg रखना होता है, then back को स्ट्रेट रखते हुए आपको कोई भी एक मुद्रा, हैंड को में मुद्रा का पोज बनाते हुए आपको बैक को स्ट्रेट रख के किसी भी इमेजिनरी पॉइंट पे फोकस करना होता है, इसको बोलते हैं सुखासना। ये इसका प्रोसीजर है। Then benefits की बात करें, it opens the air passage, brings a sense of calmness, reducing stress, fatigue and anxiety, flexible the knee and ankle joints et cetera.
ये क्या करता है कि हमारे बॉडी से जो स्ट्रेस है उसको, यानी कि तनाव, चिंता, fatigue और फ्लेक्सिबिलिटी को, जो हमारे नी एंकल जॉइंट्स है उनकी जो रेंज ऑफ मूवमेंट है, जो रीच है, जो पहुंच है, जो लोचशीलता है, उसको इम्प्रूव करता है अगर हम इसका रेगुलर प्रैक्टिस करते हैं सुखासना की। साथ ही साथ Asthama के लिए भी ये क्या है, बहुत ही यूजफुल आसन है। Then contraindication की बात करें, it should be avoided by persons having knee, ankle and hip injuries. तो ऐसे पर्सन्स इसको बिल्कुल अभ्यास न करें जिनको किसी भी तरीके की नी अथवा एंकल यानी कि घुटने, एड़ी अथवा हिप से रिलेटेड कोई इंजरीज है या चोट है। Then next one आसन की बात करें, Chakrasana. Chakrasana is upward facing bow pose. तो ये क्या होता है कि अपवर्ड फेसिंग बो पोज जैसा ये जस्ट अपोजिट होता है धनुरासना का। धनुरासना में हम क्या करते हैं स्टूडेंट, पेट के बल लेट के एंकल को होल्ड करके बोथ हैंड से अपर बॉडी और लोअर बॉडी को लिफ्ट करते हैं। तो इसमें क्या होता है, सेम जस्ट उसी का अपोजिट होता है चक्रासना। तो इसको अपवर्ड फेसिंग बो पोज के नाम से भी जाना जाता है। Is a back bending pose commonly referred to as back bridge. इसको बैक ब्रिज के नाम से या अपवर्ड फेसिंग बो पोज के नाम से भी जाना <coughs> जाता है। Sorry student. Then in acrobatics and gymnastic, ये क्या है कि एक स्पेशली अगर हम बात करें इसकी तो इसमें क्या होता है कि जो जिम्नास्ट हैं, जस्ट लाइक एक जिम्नास्ट के तरीके पूरी बॉडी आपकी स्पाइन को भी ये फ्लेक्सिबल बना देता है, साथ ही साथ शोल्डर को और चेस्ट को स्ट्रेच करता है। तो then procedure की बात करें तो आपको सबसे पहले पीठ के बल लेट जाना होता है, then both hand को एबव the shoulder cross करके ले जाना होता है side of the body. Leg को आपको नीचे फोल्ड करना होता है और क्लोज लाना होता है हील को आपके हिप के पास। Then both body weight को आपको लिफ्ट करना होता है टो और पाम पे, और उस पोजीशन को आपको होल्ड करके रखना होता है। Then next one बात करें benefits, it is it open up the lungs, ये हमारे लंग्स के फेफड़ों को खोलता है, साथ ही साथ stimulate the thyroid and pituitary gland, और थायराइड पिट्यूटरी ग्लैंड पे पिंच करता है, उसको स्टिमुलेट करता है, उसकी मसाज करता है। Strength arms and legs, improve flexibility, और आर्म्स हमारी भुजाओं की, पैरों की जो फ्लेक्सिबिलिटी है, स्ट्रेंथ है, उसे इम्प्रूव करता है। Then Contra indication की बात करें स्टूडेंट तो पर्सन सफरिंग फ्रॉम हेडेक, जिसको सिर दर्द हो रहा है, बैक इंजरीज है, हाई ब्लड प्रेशर है, डायरिया है, हार्निया है एंड हार्ट प्रॉब्लम है, वो बिल्कुल भी चक्रासन का परफॉर्म न करें। स्पेशली जो हाई ब्लड प्रेशर के पेशेंट हैं उनके लिए तो टोटली ये आसन बैंड है, उनको बिल्कुल नहीं करना चाहिए इसका अभ्यास। Then next one आसन की बात करें स्टूडेंट तो है गौमुख आसना। गौमुख आसना ये क्या है, it is also known as cow face pose, है ना। तो इसको हम क्या किस नाम से भी जानते हैं और another name cow face pose के नाम से। यहाँ पे देखिए स्टूडेंट्स, मैंने ऑलरेडी इसको हाईलाइट कर रखा है कि आप गौमुख आसन का अगर अनदर नेम पूछता है तो आप इजीली कह सकते हो काउ फेस पोज। तो काउ फेस पोज के नाम से it is so name because the overall position of the thighs, calves and feet of a person has look like face of a cow. तो इसमें जो हमारी बॉडी की ओवरऑल जो पोजीशन बनती है इस आसन को करने पे, वो जस्ट लाइक एक काउ के फेस के समान होती है, गाय के चेहरे के समान पूरी बॉडी का आकार कन्वर्ट हो जाता है, बन जाता है जब हम गौमुख आसन को परफॉर्म करते हैं। Then procedure की बात करें, प्रोसीजर में क्या करते हैं कि हम सबसे पहले लॉन्ग सिटिंग पोजीशन में बैठ जाते हैं। Then एक लेग को लेफ्ट लेग को क्रॉस करके नीचे राइट लेग के नीचे रखते हैं। Then right leg को नीचे बेंड करके इसको हम क्रॉस करते हैं लेफ्ट लेग की नी को। Then both hand को पीछे क्या करते हैं, बैक को स्ट्रेट रखते हुए एक दूसरे हैंड से पकड़ने का प्रयास करते हैं और इस बैक को स्ट्रेट रखते हैं। Then अब इसके बेनिफिट्स की बात करें, स्ट्रेचेस शोल्डर, एक्सपेंड चेस्ट, यानी कि शोल्डर को स्ट्रेच करता है और चेस्ट को हमारे और ब्रॉडर करता है, उसको एक्सपेंड करता है, इम्प्रूव फ्लेक्सिबिलिटी, साथ ही साथ हमारी बॉडी में जो फ्लेक्सिबिलिटी है बॉडी की उसको इम्प्रूव करता है। कंट्राइंडिकेशन की बात करें स्टूडेंट तो this asana is avoided by those who have back, neck and knee injuries. जिनको बैक इंजरी, बैक से रिलेटेड कोई समस्या, स्लिप डिस्क की प्रॉब्लम है, नेक प्रॉब्लम है, नेक से गर्दन से रिलेटेड कोई दर्द पेन या इंजरीज है, अथवा घुटनों से रिलेटेड कोई दर्द पेन इंजरीज है, तो वो इस आसन को बिल्कुल भी अभ्यास न करें। तो नेक्स्ट वन स्टूडेंट्स बात कर लें पर्वतासना। पर्वतासना की बात करें तो जो कि आपकी बहुत ही ज़्यादा यूजफुल आसन है Asthama पेशेंट के लिए। तो it is also known as mountain pose, इसको माउंटेन पोज के नाम से भी जाना जाता है। तो स्टूडेंट्स अगर आपसे अनदर नेम आप पूछा जाए है ना पर्वतासना का, तो वो क्या है आपका माउंटेन पोज है। तो माउंटेन पोज then इसको अब mountain pose is easy to perform in sitting posture. अब क्या है कि सबसे ज़्यादा इजी है, इसको स्टैंडिंग और सिटिंग दोनों तरीके से परफॉर्म किया जा सकता है माउंटेन पोज को, है ना। तो स्पेशली बहुत इजी हो जाता है जब हमको सिटिंग पोस्चर में बैठ के परफॉर्म करना होता है। प्रोसीजर क्या है, आपको किसी भी मेडिटेटिव पोज में वज्रासन, सुखासन, पद्मासन में बैठ जाना होता है। Then both hand को side of the body, back को स्ट्रेट कर, रखते हुए रेज करना होता है। Then above the head ले जाके बोथ हैंड को ज्वाइन करना होता है। तो इसको बोलते हैं पर्वत आसन और माउंटेन पोज। जो हमारी बॉडी का टोटल ओवरऑल शेप है उस टाइम पे जस्ट लाइक ए माउंटेन की तरीके, पर्वत की तरीके बन जाता है, तो इसलिए इसको पर्वतासन या माउंटेन पोज भी कहते हैं। बेनिफिट्स की बात करें, स्ट्रेचेस the entire body, आपकी होल बॉडी को स्ट्रेच करता है। Then improves blood circulation, body में ब्लड के सर्कुलेशन को इम्प्रूव करता है। Improves flexibility, good for asthma patient, तो ये आपकी बॉडी में फ्लेक्सिबिलिटी को इम्प्रूव करता है, रक्त संचार को बढ़ाता है। साथ ही साथ जो Asthama के पेशेंट हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। स्टिमुलेट ग्रोथ हार्मोन्स, और जो ग्रोथ हार्मोन्स हैं उनको भी स्टिमुलेट करता है, एक्टिवेट करता है। Then contraindication की बात करें स्टूडेंट, तो person having knee, ankle, shoulder injuries should avoid this pose. ऐसे व्यक्ति, ऐसे पर्सन जिनको घुटनों या एड़ी या शोल्डर से रिलेटेड कोई इंजरीज है, चोट है, वो इस आसन को बिल्कुल भी अभ्यास नहीं करेंगे। Then students, next one जो आपका इसमें यूजफुल है Asthama पेशेंट के लिए वो है bhujangasana एंड paschimottanasana, जिनको ऑलरेडी अभी मैंने पार्ट paschimottanasana ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं हम Diabetes में। तो स्टूडेंट्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना Fitness pathshala को बिल्कुल ना भूलें। साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियोज को शेयर करें।